जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर hindisahitya के। ये अपना प्रैक्टिस सेट 16 है, बहुत ही महत्वपूर्ण ये अपने क्वेश्चन आंसर है, तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। बहुत ही महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन आंसर है। देखिए आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, भारतेंदु की कौन सी कविता मिस्र में भारतीय सेना की विजय प्राप्ति पर लिखी गई है? तो कौन सी कविता है ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो चार विकल्प दिए गए हैं, आंसर बनता है तो आप कमेंट में आंसर जरूर बताएं क्या होगा इसका सही आंसर। तो आपका सही आंसर है यहाँ पर बेचैनी विजय बेजन बेजयंती आपका सही आंसर है। विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही विकल्प नंबर बी जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दो पूछा है, विलायत में दादा भाई नौरोजी को काला कहे जाने पर क्षोभपूर्ण कविताएं किसने लिखी थी? तो जो क्षोभपूर्ण कविताएं लिखी थी वह किसने लिखी थी? तो क्वेश्चन नंबर दो का जो सही आंसर है वह आपका विकल्प नंबर एक बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन जी ने। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, बिहारी जी को ध्वनिवादी कवि माना है तो किसने माना है? रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, नगेंद्र बच्चन से। ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है और महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है। तो बिहारी जी को ध्वनिवादी कवि माना है तो आपका सही आंसर विकल्प नंबर सी यानी कि नगेंद्र। नगेंद्र आपका सही आंसर है। निम्नलिखित कवियों में से नीति काव्य की रचना किस कवि ने नहीं की है? देखिए नहीं की है तो नहीं की है तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा चार का वह विकल्प नंबर डी नरोत्तम दास आपका यहाँ पर सही आंसर है। नरोत्तम दास आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, अक्षर पत्रिका के वर्तमान संपादक हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है और महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है आपसे यहाँ पर, अक्षर पत्रिका के वर्तमान संपादक हैं तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर पाँच का वह आपके लिए यहाँ पर हेतु भारद्वाज आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। उर की डाली किस की रचना है? तो क्वेश्चन नंबर छह का सही आंसर क्या है? उर की डाली किसकी रचना है? पंत प्रसाद निराला या महादेवी? तो क्वेश्चन नंबर छह का सही आंसर है पंत। विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। मंडवे का मणवे का भोर एकांकी है आस्क भुवनेश्वर प्रसाद, लक्ष्मी नारायण लाल या रामकुमार वर्मा। तो किसकी है ये एकांकी? तो सात का सही आंसर विकल्प नंबर सी यानी कि लक्ष्मी नारायण लाल आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। नए मेहमान एकांकी भुवनेश्वर प्रसाद, विष्णु प्रभाकर, अस्क या उदय शंकर भट्ट। तो ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, नए मेहमान एकांकी है तो क्वेश्चन नंबर आठ का सही आंसर विकल्प नंबर डी उदय शंकर भट्ट आपका सही आंसर है।
लक्ष्मी का स्वागत एकांकी है, लक्ष्मी का स्वागत एकांकी है, किसकी एकांकी है ये? तो क्वेश्चन नंबर नौ का जो सही आंसर है वह है आपका अस्क, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर है, उपेंद्रनाथ अस्क आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर दस आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है कि और वह जा ना सकी एकांकी है, किसकी एकांकी है? और वह जा ना सकी एकांकी है उपेंद्रनाथ अस्क, गोविंद बल्लभ पंत, विष्णु प्रभाकर, रामकुमार वर्मा। क्वेश्चन नंबर दस है, चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आपका सही आंसर है यहाँ पर क्या है राइट आंसर? तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर दस का विकल्प नंबर सी विष्णु प्रभाकर आपका यहाँ पर सही आंसर है। ऊसर एकांकी है ये आपके लिए बताना है क्वेश्चन नंबर ग्यारह में क्या होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर आपके चार विकल्प यहाँ पर दिए गए हैं। तो ऊसर एकांकी है तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का बी राइट आंसर है भुवनेश्वर प्रसाद आपका यहाँ पर सही आंसर है। भुवनेश्वर प्रसाद सही आंसर बिल्कुल सही। चीफ साहब आ रहे हैं कहानी संग्रह है, चीफ साहब आ रहे हैं कहानी संग्रह रामदरस मिश्र हे, या हेतु भारद्वाज, हेमंत शेष या भीष्म साहनी। क्वेश्चन नंबर बारह है और बी राइट आंसर है हेतु भारद्वाज आपका सही आंसर है। अवधि का विकास किस अपभ्रंश से हुआ है? क्वेश्चन नंबर तेरह है और आपका जो सही आंसर है वह क्या है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, अवधि का विकास किस अपभ्रंश से हुआ? तो तेरह का बी राइट आंसर है अर्धमागधी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अर्धमागधी राइट आंसर है। इनमें से कौन सा काव्य रामकथा पर आधारित है? रामकथा पर आधारित वह काव्य है, कौन सा वह काव्य है? तो आपका चौदह का जो सही आंसर है नीरजा या भूमिजा कामायनी या यशोधरा। तो चौदह का विकल्प नंबर बी यानी कि भूमिजा आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है मैं वक्त के हूँ सामने किसकी रचना है? क्वेश्चन नंबर है अपने यहाँ पर पंद्रह कि मैं वक्त के हूँ सामने किसकी रचना है? नरेश मेहता, भवानी प्रसाद या गिरजा कुमार माथुर या निर्मल वर्मा। पंद्रह का सही आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि गिरजा कुमार माथुर आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है रस गगन गुफा में अज, अजर झरे किसकी पंक्ति? रस गगन गुफा में अजर झरे किसकी पंक्ति है? सुंदरदास, सूरदास, कबीरदास या जायसी। तो क्वेश्चन नंबर सोलह का राइट आंसर बताना है, चार विकल्प आपके यहाँ पर उपलब्ध हैं। सोलह का सी राइट आंसर है कबीर आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है रस प्रबोध पुस्तक की रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो बिल्कुल सही क्वेश्चन नंबर सत्रह का जो सही आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर डी यानी कि रसलीन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। रसलीन राइट आंसर है बिल्कुल सही। हिंदी में अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है हिंदी में संस्मरण साहित्य के प्रवर्तक माने जाते हैं, तो कौन माने जाते हैं ये आपके लिए बताना है। तो कौन माने जाते हैं बताइए यहाँ पर चार विकल्प हैं। तो हिंदी में संस्मरण साहित्य के प्रवर्तक जो माने जाते हैं वह माने जाते हैं कौन? पद्म सिंह शर्मा। पद्म सिंह शर्मा विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है आत्माभिव्यक्ति ही वह मूल तत्व है जिसके कारण कोई व्यक्ति साहित्यकार और उसकी कृति साहित्य बन पाती है। तो ये जो है आपके लिए बताना है।
क्या होगा इसका राइट आंसर? ये कथन है मतलब किसका है? तो क्वेश्चन नंबर 19 का जो सही आंसर है, 19 का राइट आंसर विकल्प नंबर सी यानी कि नगेंद्र आपका सही आंसर है। किसके निबंधों को आचार्य शुक्ल ने बातों का संग्रह कहकर उनके प्रति अन्याय किया है? तो उनके लिखा है यहाँ पर प्रति लिखा है, तो बताइए क्वेश्चन नंबर 20 का सही आंसर आपके लिए बताना है। चार विकल्प दिए गए हैं। किसके निबंध संग्रहों को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने बातों का संग्रह कहा कि उनके प्रति अन्याय किया है? 20 का राइट आंसर विकल्प नंबर बी महावीर प्रसाद द्विवेदी। अगला क्वेश्चन है, क्या है पूछा गया है अगला क्वेश्चन? तो क्वेश्चन नंबर 21 पूछा गया है, ब्रज के, ब्रज के लता पता मोहि कीजिए पंक्ति है। तो क्वेश्चन नंबर 21 का जो सही आंसर है ये पंक्ति बताना है किसकी है? तो रत्नाकर आपका विकल्प नंबर जो बी है वह आपका यहाँ पर सही आंसर है। अपने अपने राम उपन्यास के लेखक कौन है? देखिए सबसे पहले ये आपके लिए याद रखना है, ये क्या है? ये उपन्यास है आपका। क्या है? उपन्यास है अपने अपने राम, और इसके जो लेखक हैं गिरिराज किशोर, भगवान सह, लक्ष्मी नारायण लाल या नगेंद्र कोहली, नरे, नरेंद्र कोहली। तो 22 का सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि आपका राइट आंसर है भगवान सह। भगवान सह आपका यहाँ पर सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, जागृत युग के स्वप्न फूलों से नहीं चिंगारियों से सजाए जाते हैं, किस कवि की पंक्ति? ये पंक्ति आपकी महत्वपूर्ण पूछी गई है क्वेश्चन नंबर 23 में। क्या पूछा गया है? जागृत युग के स्वप्न फूलों से नहीं चिंगारियों से सजाए जाते हैं, ये जो पंक्ति है किस कवि की है? पंत, बच्चन, दिनकर या प्रसाद। तो 23 का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर सी यानी कि दिनकर आपका यहाँ पर सही आंसर है। नई कहानी की भूमिका पुस्तक के लेखक कौन है? तो नई कहानी की भूमिका ये पुस्तक है और इसके जो लेखक हैं नामवर से हैं कमलेश्वर, राजेंद्र यादव या नगेंद्र। तो आपका 24 का सही आंसर विकल्प नंबर बी यानी कि कमलेश्वर आपका यहाँ पर सही आंसर है, कमलेश्वर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है के किस उपन्यास का पात्र है? तो बताइए क्या होगा इसका सही आंसर, ये किस उपन्यास का पात्र है? तो क्वेश्चन नंबर 26 का राइट आंसर है अपनी अपनी अजनबी, अपनी अपनी अजनबी आपका सही आंसर है। पीली छतरी वाली लड़की उपन्यास किसका है? ये देखिए ये उपन्यास है पीली छतरी वाली लड़की, तो किसका उपन्यास है? उदय प्रकाश या सुरेंद्र वर्मा, मनु शर्मा या आपका प्रसाद। तो क्वेश्चन नंबर 27 का सही आंसर होगा उदय प्रकाश। उदय प्रकाश आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। छत पर, छत पर अपर्णा उपन्यास किस कवि के जीवन पर आधारित है? तो किस कवि के जीवन पर आधारित ये उपन्यास है, ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 28 का जो सही आंसर है आपका वह है आपका विकल्प नंबर क्या होगा राइट आंसर? तो आपका सही आंसर है अज्ञेय। अज्ञेय आपका सही आंसर है 28 का आपका बी राइट आंसर है, बहुत बढ़िया राइट आंसर है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है, पंतकृत उपन्यास है तो पंतकृत उपन्यास हार, धार, बेदिन या दिव्य। तो उनतीस का जो आपका जो सही आंसर है वह आपका यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? तो उनतीस का सही आंसर विकल्प नंबर एक यानी कि हार आपका यहाँ पर सही आंसर है। हार जिन्होंने बताया उनका राइट आंसर है। सुमन किस उपन्यास की पात्र है? देखिए ये जो सुमन है ये किस उपन्यास की पात्र है ये आपके लिए बताना है। रंगभूमि, सेवा सदन, निर्मला या कायाकल्प। तो आपका तीस का जो सही आंसर है सेवा सदन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, रूठी रानी कैसा उपन्यास है? रूठी रानी कैसा उपन्यास है? व्यक्तिवादी, ऐतिहासिक, मनोविश्लेषणवादी या प्राकृतवादी? तो प्राकृतिकवादी। तो क्वेश्चन नंबर इकतीस है अपने यहाँ पर, इकतीस का जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर बी यानी कि ऐतिहासिक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, ऐतिहासिक राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, गोद उपन्यास के लेखक कौन है? देखिए ये गोद उपन्यास है और किसका उपन्यास है ये आपके लिए ये बताना है, तो बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है और बत्तीस का सही आंसर है सिया राम शरण गुप्त आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, कितने पाकिस्तान उपन्यास किसका है? ये उपन्यास किसका है? कितने पाकिस्तान उपन्यास है? संजीव, कमलेश्वर, विवेकी राय या भुवनेश्वर। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है और आपका यहाँ पर सही आंसर है तैंतीस का विकल्प नंबर बी यानी कि कमलेश्वर आपका यहाँ पर सही आंसर है। कमलेश्वर राइट आंसर बिल्कुल सही। पहला गिरमिटिया उपन्यास किस महापुरुष पर आधारित है? देखिए पहला गिरमिटिया उपन्यास है और किस महापुरुष पर आधारित है? जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, अज्ञेय, राजेंद्र प्रसाद। तो क्वेश्चन नंबर चौंतीस है अपना और चौंतीस का जो सही आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर बी यानी कि महात्मा गांधी आपका यहाँ पर सही आंसर है। विनायक किस उपन्यास का पात्र है? देखिए जो विनायक हैं, विनायक ये किस उपन्यास के पात्र हैं? देवरानी जेठानी, परीक्षा गुरु चंद्रकांता या नूतन ब्रह्मचारी। तो क्वेश्चन नंबर पैंतीस का जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर आपका डी यानी कि नूतन ब्रह्मचारी आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, कठ गुलाब उपन्यास है कृष्णा सोबती या मृदुला गर्ग, प्रभा खेतान, ममता कालिया। तो क्वेश्चन नंबर छत्तीस है और छत्तीस का जो सही आंसर है आपका वह है यहाँ पर छत्तीस का विकल्प नंबर बी यानी कि मृदुला गर्ग आपका यहाँ पर सही आंसर है। मृदुला गर्ग राइट आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, दिव्या उपन्यास है यशपाल जैनेन्द्र या प्रसाद या गुलेरी। तो दिव्या उपन्यास के लेखक कौन है? क्वेश्चन नंबर सैंतीस है और सैंतीस का सही आंसर है आपका यहाँ पर यशपाल, यशपाल यानी कि विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मृगनयनी उपन्यास है अस्क शिवानी, वृंदालाल वृंदावन लाल वर्मा या चतुरसेन शास्त्री। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, अड़तीस का सही आंसर है आपका यहाँ पर क्या है राइट आंसर? आपका सही आंसर है वृंदावन लाल वर्मा आपका सही आंसर। मृगनयनी उपन्यास वृंदा पन्नालाल वर्मा। जहाज का पंछी उपन्यास है इलाचंद जोशी, निराला, पंत प्रसाद, ये चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, उनतालीस का जो सही आंसर है वह है आपका ईलाचंद जोशी, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर यहाँ पर है। विकल्प नंबर एक राइट आंसर बिल्कुल सही। हरीश किस उपन्यास का पात्र है? देखिए जो हरीश हैं ये किस उपन्यास के पात्र हैं ये आपके लिए बताना है। दादा कॉमरेड या दिव्या रंगभूमि या सुखदा। तो क्वेश्चन नंबर चालीस है, चालीस का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक, यानी कि दादा कॉमरेड आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इकतालीस यहाँ पर पूछा है रा, रामचंद्र शुक्ल ने प्रथम नाटककार किसे माना है? तो किसने माना है? शुक्ल जी ने। प्रथम नाटककार जो माना है वह किसको माना है शुक्ल जी ने, यहाँ पर बताना है। तो क्या होगा इसका सही आंसर? तो यहाँ पर चार विकल्प भी दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, इकतालीस का सही आंसर है विश्वनाथ, यानी कि विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है। नहुस नाटक जो है किस भाषा में रचित है? तो जो नहुस नाटक है ये कौन सी भाषा में रचित है ये आपके लिए बताना है। नहुस क्या है? नाटक है और ये जो रचित है अवधि, खड़ी बोली या ब्रज भाषा या मैथिली। तो आपका सही आंसर है बयालीस का सी, यानी कि ब्रज आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हरिश्चंद्र को भारतेंदु की उपाधि किसने दी थी? ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम में। तो क्वेश्चन नंबर तैतालीस से आपका क्या है राइट आंसर? हरिश्चंद्र को भारतेंदु की उपाधि किसने दी? बनारसी दास, यशवंत सिंह, नेवज या पंडित रघुनाथ। तो तैतालीस का सही answer D right answer Pandit Raghunath आपका यहाँ पर सही आंसर है। भारतेंदु का प्रथम नाटक माना जाता है प्रेम जोगिनी, विद्या सुंदर, चंद्रावती, नील देवी। तो क्वेश्चन नंबर चवालीस का जो आपका सही आंसर है वह है आपका यहाँ पर चवालीस का विकल्प नंबर बी विद्या सुंदर आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? तो क्वेश्चन नंबर 45 आपसे यहाँ पर पूछा है भारतेंदु हरिश्चंद्र पुस्तक की रचयिता कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र ये पुस्तक है, पुस्तक याद रखिए, और इसके जो रचयिता हैं कृष्णदास हैं, बनारसी दास हैं, ब्रज रतन दास हैं, गणेश कवि हैं। तो क्वेश्चन नंबर 45 का जो सही आंसर है आपका वह है ब्रज रतन दास। ब्रज रतन दास आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है नाटक निबंध के रचनाकार हैं। तो नाटक निबंध के जो रचनाकार हैं वह कौन है ये आपके लिए बताना है। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और आपका जो सही आंसर है भारतेंदु, बनारसी दास, यशवंत सिंह, गणेश कवि। छियालीस का सही आंसर है भारतेंदु आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर एक। हिंदी का पहला दुखांत नाटक माना जाता है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। तो हिंदी का प्रथम या पहला दुखांत नाटक जो माना जाता है प्रेम जोगिनी, प्रेम मोहिनी, पद्मावती या भारत आरत। तो ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर है आपका सैंतालीस और सैंतालीस का जो सही आंसर है वह है विकल्प नंबर बी, यानी कि प्रेम मोहिनी। प्रेम मोहिनी जो है ये हिंदी का पहला दुखांत नाटक माना जाता है प्रेम मोहिनी। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन आ है वेदना मिली विदाई गीत किस नाटक में है?
आह वेदना मिली विदाई गीत किस नाटक में है? स्कंदगुप्त में, चंद्रगुप्त में, अजात शत्रु में, ध्रुव स्वामिनी में। क्वेश्चन नंबर है 48 और 48 का जो सही आंसर है वह आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो आपका विकल्प नंबर एक राइट आंसर है, यानी कि स्कंदगुप्त आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही राइट आंसर। प्रसाद जी की अंतिम रचना कौन सी है? क्वेश्चन नंबर उनचास में बताना है। उनचास का सही आंसर है कामायनी, प्रायश्चित, ध्रुव स्वामिनी, राजश्री। तो उनचास और चार विकल्प भी दिए गए हैं। प्रसाद जी की अंतिम रचना पूछा है तो अंतिम में आपका विकल्प नंबर एक कामायनी आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, हिंदी का प्रथम नाटक है, तो प्रथम नाटक बताना है आपके लिए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। प्रथम नाटक जो है आपका वह कौन सा है? तो हिंदी का प्रथम नाटक है करुणालय या रजत शिखर, मत्स्य गंधा, पंचवटी प्रसंगे। पचास का सही आंसर है आपका करुणालय। करुणालय यानी कि विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है, करुणालय राइट आंसर है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया राइट आंसर। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए हैं। कैसा लगा ये वीडियो आपके लिए कमेंट में जरूर बताना है, कमेंट में बताएं कैसा लगा ये वीडियो। इसी तरह की अगर और बहुत सारे वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक सबसे पहले पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।